Again most important rule in derivative वो है product rule, product and quotient rule. अभी हम प्रोडक्ट रूल पढ़ते हैं, उसके बाद फिर क्वोशेंट रूल पढ़ेंगे। प्रोडक्ट रूल उस वक्त अप्लाई करोगे जब दो फंक्शन मल्टीप्लाई हो रहे हैं। ऑब्वियसली आप लेट कर लो, एक आपका फंक्शन है एफ ऑफ एक्स, यू बराबर है एफ ऑफ एक्स के, और एक फंक्शन है वी, और उस इस फंक्शन का नाम हमने एफ रख दिया था, उस फंक्शन का नाम हम जी रख देते हैं, ठीक है। और कंसीडर करो ये दोनों फंक्शन you और वी ये आपस में मल्टीप्लाई हो रहे हैं, you multiply we, और आपको इसका लेना है डेरिवेटिव। तो आप क्या करोगे, आप ये फॉर्मूला अप्लाई करोगे, आप v को रखोगे साइड पे, u का डेरिवेटिव लोगे। V को रखा आपने साइड पे, u का डेरिवेटिव आपने ले लिया। आ, मैं इसको थोड़ा बड़ा करके लिख देता हूँ, एक सेकेंड। V को आपने साइड पे रखा और आपने u का डेरिवेटिव ले लिया, प्लस फिर आप u को रखोगे साइड पे और आप डेरिवेटिव ले लोगे v का। तो ये बहुत ही सिंपल रूल है जिसको हम बोलते हैं प्रोडक्ट रूल। एग्जाम्पल कंसीडर करते हैं, सम एंड डिफरेंस से रिलेटेड मैं एग्जाम्पल डिस्कस कर लेता हूँ। यहाँ पे एक मैंने वहाँ पे नहीं की एग्जाम्पल ये कि अगर आपके पास आ रहा है derivative of x square plus sine x, दो फंक्शन जो हैं ये आपस में ऐड हो रहे हैं, तो आप क्या करोगे, आप एक्स स्क्वायर का भी अलग से डेरिवेटिव लोगे, उसके बाद आप साइन एक्स का भी अलग से डेरिवेटिव लोगे, और उसके बाद दोनों को आपस में क्या कर दोगे, ऐड कर दोगे। अब एक्स स्क्वायर का डेरिवेटिव तो आपको आता है टू एक्स हो जाएगा, और साइन एक्स का डेरिवेटिव कॉस एक्स होता है, वो इंशाल्लाह हम ट्रिग्नोमेट्री में कवर कर लेंगे। यहाँ से आपने एक चीज़ भी देखी है कि जैसे अगर आपके पास टू एक्स लिखा हुआ था तो एक्स का डेरिवेटिव क्या होता है, वन होता है, तो आंसर क्या आ गया, टू एक्स आ गया। तो जब भी सिंपल एक्स के साथ कोई भी नंबर मल्टीप्लाई हो रहा है तो डेरिवेटिव में वो नंबर आ जाता है। जैसे अगर मैं बोलूँ six x minus six x, minus six x का डेरिवेटिव क्या हो जाएगा, माइनस सिक्स हो जाएगा। अगर मैं बोलूँ ई एक्स, ई भी एक नंबर होता है, ऑयलर्स नंबर कहते हैं, तो इसका जब मैं डेरिवेटिव लूंगा आंसर में क्या आ जाएगा, ई आ जाएगा। तो एक्स के साथ कोई भी नंबर अगर मल्टीप्लाई हो रहा है और आप उसका डेरिवेटिव लो तो वो नंबर जो है वो आंसर होता है। दोबारा आते हैं हम प्रोडक्ट रूल पे। प्रोडक्ट रूल की मैं एग्जांपल आप लोगों से डिस्कस करता हूं। एक कंसीडर कर लो, एक आपके पास फंक्शन है एक्स स्क्वायर और सेम बात करते हैं साइन एक्स। अब एक्स स्क्वायर और साइन एक्स दोनों आपस में मल्टीप्लाई हो रहे हैं, तो आप क्या करोगे, आप पहले वाले को लेट कर लो यू, दूसरे वाले को लेट कर लो वी। ऑर्डर मैटर नहीं करता, अगर आप किसी को यू ले लो किसी को भी वी ले लो, टेंशन की बात नहीं है।
फॉर्मूला क्या है, v को रखो साइड पे, आपने v क्या चूज किया, साइन एक्स, और डेरिवेटिव ले लो एक्स स्क्वायर का, मतलब u का, प्लस u को रखो साइड पे और डेरिवेटिव ले लो साइन का, जिसको आपने v लिया था। उसके बाद आंसर आप लोग निकाल सकते हो इंशाल्लाह। आगे की वीडियोस में भी आप लोगों को बताऊंगा किस तरीके से आपने करना है। इस तरीके से आप किसी भी फंक्शन पे प्रोडक्ट रूल अप्लाई कर दोगे। पांच रूल जो है डिस्कस करनी है, अब हम सिक्स रूल डिस्कस करते हैं और वो रूल है क्वोशंट रूल। क्वोशंट रूल उस वक्त यूज़ किया जाएगा जब दो फंक्शन डिवाइड हो रहे हैं। कंसीडर करते हैं वही एक फंक्शन आपके पास u है और एक फंक्शन v है। अगर ये u और v ये दोनों आपस में डिवाइड हो रहे हैं इस तरीके से u अपॉन v, और आपने इनका डेरिवेटिव लेना है, तो आप क्या फॉर्मूला लगाओगे, आप न्यूमरेटर जो है वो एग्जैक्ट यही होगा, बस साइन का फर्क है। तो मैं एक चीज़ बता दूं, आप लोग ऑर्डर याद कर लो इसका। इसमें पहले v आ रहा है, फिर आप u का डेरिवेटिव ले रहे हो, प्लस u आ रहा है, v का डेरिवेटिव ले रहे हो। ऑर्डर आपने क्वोशंट रूल में यही रखना है, लेकिन क्वोशंट रूल में दरमियान में नेगेटिव आता है। जैसे क्वोशंट रूल कहता है v multiply derivative of u minus u derivative of v। उसके बाद ये होता है, या मैं इसको इस तरह लिख देता हूं, डिवाइडेड बाय वी स्क्वायर। ये पूरा होता है क्वोशंट रूल। तो अगर आप गौर से देखो, इस क्वोशंट रूल का जो न्यूमरेटर है वो एग्जैक्ट वही है, बस इधर पॉजिटिव आ रहा है, इधर नेगेटिव आ रहा है। तो यहाँ पे तो ऑर्डर मैटर नहीं करता, आप इस वाले टर्म को पहले लिखो या आप इस वाले टर्म को उधर लिखो, लेकिन यहाँ पे ऑर्डर मैटर कर रहा होता है। तो इस चीज़ का आप लोग ख्याल रखना। एक और चीज़ मैं बता दूं, डेरिवेटिव की डिफरेंट नोटेशंस होती हैं, उसमें से एक लेग्रांज की नोटेशन होती है, लेग्रांज साइंटिस्ट था, उनके नाम पे नोटेशन है, और वो क्या है कि यू के डेरिवेटिव को आप इस तरह भी लिख सकते हो, यू प्राइम, ठीक है। तो क्वोशंट रूल में अगर आप इस तरह लिखना चाहो तो क्वोशंट रूल हो जाएगा v derivative of u minus u derivative of v divided by v square. ये होता है क्वोशंट रूल। एक एग्जाम्पल डिस्कस करते हैं। सेम एग्जाम्पल, आपके पास एक फंक्शन है एक्स स्क्वायर जो डिवाइड हो रहा है साइन एक्स से, तो आप डिफ्रेंशिएट करोगे, आप डेरिवेटिव फाइंड करोगे क्वोशंट रूल के जरिए से। वो क्वोशंट रूल क्या है कि आप साइन एक्स जो डिनोमिनेटर है इसको आप लेट कर लोगे v, डिनोमिनेटर हो गया v और न्यूमरेटर हो गया u। तो आप v को रखोगे साइड पे, u का डेरिवेटिव लोगे, माइनस u को रखोगे साइड पे, V का डेरिवेटिव लोगे, divided by v square. v यहां पे क्या है, साइन एक्स, तो इसका स्क्वायर कर दोगे। इस तरीके से आप मजीद सिंप्लीफाई कर सकते हो। आप एक्स स्क्वायर और साइन एक्स का डेरिवेटिव ले लो, सिंप्लीफाई करके आपके पास फाइनल आंसर आ जाएगा। तो अगर कोई भी फंक्शन डिवाइड हो रहे हैं तो आप उस पर क्वोशेंट रूल अप्लाई करोगे। अब सेवेंथ रूल है, अ, जिसको हम कहते हैं चेन रूल। बहुत इंपॉर्टेंट रूल है। अब बाकी रूल्स का आपको मतलब पता है कि वो कब यूज होते हैं। चेन रूल कब यूज होता है? चेन रूल उस वक्त यूज होता है जब आपके पास कंपोजिट फंक्शन मौजूद है। Composite function in simple language क्या होता है? फंक्शन विद इन अ फंक्शन। एक फंक्शन के अंदर एक और फंक्शन मौजूद है। जैसे अगर मैं बात करूं y equal to sine x, तो ये एक ही फंक्शन है जिसको आप बोलोगे ये साइन फंक्शन है। साइन फंक्शन के अंदर डाटा, अ, पुट है, मतलब अगर आप कुछ भी पुट करोगे साइन उसकी आपको वैल्यू दे देगा। साइन एक बाकायदा फंक्शन है। लेकिन अगर मैं एग्जाम्पल में ये कर दूं साइन एक्स क्यूब, अब यहां पे फंक्शन विद इन फंक्शन आ गया। साइन एक खुद फंक्शन है और ये जो क्यूब लिखा हुआ है, क्यूब बजाते खुद एक फंक्शन है। किसी चीज को क्यूब करना ये एक फंक्शन है, ठीक है। तो क्यूबिक एक फंक्शन बन गया, इसी तरह साइन ये भी एक फंक्शन बन गया। तो इस फंक्शन के अंदर एक और फंक्शन मौजूद है, इसको हम बोलते हैं फंक्शन विद इन अ फंक्शन या फंक्शन ऑफ फंक्शन भी आप बोलते हो। और ये होते क्या हैं, कंपोजिट फंक्शन होते हैं ये। तो इनको डिफ्रेंशिएट करने के लिए आप यूज करते हो चेन रूल। कैसे यूज करोगे आप? आप यहां लेट कर लोगे कि लेट u जो है वो बराबर है एक्स क्यूब के, तो y यहां पे क्या हो जाएगा, एक्स क्यूब की जगह आप लिख दो u। तो जरा गौर से देखो, y जो है वो अब डिपेंड कर रहा है u पे, u जो है वो डिपेंड कर रहा है x क्यूब, x पे डिपेंड कर रहा है, ठीक। तो जब आपके पास एक कंपोजिट फंक्शन या फंक्शन विद इन फंक्शन मौजूद है, अब आप लगाओगे चेन रूल। चेन रूल क्या कहेगा? चेन रूल कहता है कि अगर आपने d y by d x मालूम करना है तो आप क्या करो, सबसे पहले जो आउटसाइड फंक्शन है उसको डिफ्रेंशिएट करो। आउटसाइड फंक्शन कौन सा है? साइन वाला। तो आप डिफ्रेंशिएट करो y को किसके रिस्पेक्ट से? U के रिस्पेक्ट से। मल्टीप्लाई इनसाइड फंक्शन का डेरिवेटिव लो। इनसाइड फंक्शन कौन सा था? U था। आप u का डेरिवेटिव ले लो विद रिस्पेक्ट टू x। तो ये होता है सिंपल एक चेन रूल। अगर आप इसको डिफरेंट फॉर्म में लिखना चाह रहे हो, कंपोजिट फंक्शन की फॉर्म में, लेट कर लो आपके पास एक फंक्शन है कंपोजिट फंक्शन, उसको हम लिखते किस तरीके से, f of g of x, ये कंपोजिट फंक्शन मौजूद है और आपको बोला गया है कि भाई आपने इसका डेरिवेटिव मालूम करना है, ठीक है, आपने इसका डेरिवेटिव मालूम करना है। तो इसका डेरिवेटिव क्या हो जाएगा, कि आपने क्या किया था यहाँ पे, सबसे पहले आउटसाइड फंक्शन का डेरिवेटिव लिया था ना, तो अब यहाँ पे आउटसाइड फंक्शन कौन सा है, एफ, आप इसका डेरिवेटिव लो, प्राइम का मतलब मैंने डेरिवेटिव लिया, मल्टीप्लाई इनसाइड फंक्शन का डेरिवेटिव, इनसाइड फंक्शन क्या है, जी, तो आपने इनसाइड फंक्शन का डेरिवेटिव ले लिया। तो कंपोजिट फंक्शन की नोटेशन में इस तरीके से हम कंपोजिट फंक्शन लिखते हैं। अब ये क्या होता है इंशाल्लाह इस पर भी वीडियो बनाऊंगा मैं, तो उस फॉर्म में अगर लिखा हो तो आप उसको इस तरीके से एक्सप्रेस करोगे, और अगर इस फॉर्म में लिखा हुआ है मतलब u और y की फॉर्म में लिखा हुआ है, तो ये इस तरीके से आप चेन रूल अप्लाई करोगे। अब जैसे ये फंक्शन था, आप ऐसे ही करोगे, अगर मैं बोलूँ कि इसका आपने डेरिवेटिव लेना है, यहीं पे मैं एग्जाम्पल डिस्कस कर रहा हूँ, आपने डेरिवेटिव लेना है y equal to sine x cube, तो आप क्या करोगे, आपको फाइंड करना है d y by d x. तो सबसे पहले आप आउटसाइड फंक्शन का डेरिवेटिव लोगे, आउटसाइड फंक्शन कौन सा है, साइन, तो आपने आउटसाइड फंक्शन का डेरिवेटिव लिया, मल्टीप्लाई, फिर आप डेरिवेटिव लोगे इनसाइड फंक्शन का, इनसाइड फंक्शन क्या है, एक्स क्यूब। तो साइन का डेरिवेटिव क्या होता है, बहुत दफा बताया है, कॉस, और एक्स क्यूब पे आप लगा दो पावर रूल, पावर पहले आ गई, पावर में से वन लेस कर दो। तो इस तरीके से आप चेन रूल के जरिए से फंक्शन ऑफ फंक्शन या फंक्शन विद इन फंक्शन या कंपोजिट फंक्शन का आप डेरिवेटिव मालूम करोगे। तो ये पंद्रह मिनट की वीडियो में RulesOfDerivatives मैंने आप लोगों को कंप्लीट सही तरीके से बता दिए हैं। अब जो इसके अलावा टॉपिक आप लोग अगर समझना चाह रहे हो तो आप लोग कमेंट में मुझे ज़रूर बताओ कि कौन से टॉपिक पे मैं नेक्स्ट वीडियो बनाऊँ।